शिक्षार्थियों नमस्कार। आज हम लोग प्रारंभिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में कौन-कौन से तत्व बाधक हैं, इसके बारे में जानने और समझने की कोशिश करेंगे। जिसे कि कहा जाता है कि obstacles in universalisation of elementary education कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में बाधा उत्पन्न करते हैं और इसका तात्पर्य क्या है, यह जानने और समझने की इस इकाई में हम लोग कोशिश करेंगे। सबसे पहले यह समझने की कोशिश करते हैं कि शिक्षा का सार्वभौमिकरण क्या है और इसका क्या अभिप्राय है। तो शिक्षा के सार्वभौमिकरण अथवा सार्वजनिकरण का मतलब है जन जन को शिक्षित करना, अर्थात ऐसी शिक्षा जो कि प्रत्येक व्यक्ति को समाज के अंतिम व्यक्ति तक को शिक्षित करती हो, उसे ही शिक्षा के सार्वभौमिकरण कहा जाता है। भारतीय संविधान के भाग चार में वर्णित अनुच्छेद 45 में प्रत्येक राज्य को ज़िम्मेदारी सौंपते हुए यह कामना की गई थी कि वे जन जन को शिक्षित करने के लिए प्रारंभिक शिक्षा की अनिवार्य व्यवस्था करेंगे और इन्हीं दिशा निर्देशों की पालना करने के लिए 2 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से ही शिक्षा के सार्वभौमिकरण की दिशा में निरंतर और लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। हालाँकि इसमें तमाम तरह की बाधाएँ जैसे आर्थिक मोर्चे पर परेशानियाँ या फिर विद्यालयी ढांचे की समस्याएँ इत्यादि आती रहती हैं, लेकिन फिर भी यह एक अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है और इसे हमारा संविधान के दायरे में रहते हुए हम इसे अंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम लोग यह जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में आर्थिक पक्ष एवं विद्यालयी ढांचे को लेकर किस प्रकार की और क्या-क्या बाधाएँ आती हैं या क्या-क्या बाधाएँ हैं, क्या-क्या हिंड्रेंसेस हैं। तो प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में आर्थिक पक्ष एवं विद्यालयी ढांचे को लेकर कई तत्व हैं जो कि बाधा उत्पन्न करते हैं। पहला जो तत्व है वह है आर्थिक विषमताएँ। भारत में आज सुदूर एवं दुर्गम क्षेत्रों में रहने वाले परिवारों का मुख्य व्यवसाय कृषि और मजदूरी है। उनके जीवन यापन का साधन ही मजदूरी और या तो कृषि पे वो निर्भर हैं। ऐसे में इन परिवारों के बालकों का औपचारिक शिक्षा की आशा करना किसी अपराध से कम नहीं है। भूले से भी यदि ऐसे परिवार शहरों में आकर रहने भी लगते हैं तो जीवन निर्वाह और भरण पोषण की समस्या इन परिवारों के बालकों को बाल मजदूरी की ओर धकेल देने के लिए पर्याप्त होती है। अशिक्षा और परिवार नियोजन से वाकिफ न होने अथवा दूर दृष्टि की कमी की वजह से इनके बढ़ते हुए परिवारों की बालिकाओं को माता पिता और अन्य पुरुषों के कार्य पर जाने के बाद छोटे बच्चों को संभालने की ज़िम्मेदारी का सामना भी करना पड़ता है। ऐसे में शिक्षा इन परिवारों के बच्चों से कोसों दूर होती है जहां तक वो पहुंच नहीं पाते हैं और यही धन की कमी, यही आर्थिक डिस्पैरिटी, इकोनॉमिकल डिस्पैरिटी जो है वो बच्चों को शिक्षा से दूर करती है, जिससे कि प्रारंभिक शिक्षा जो है वो हर बच्चे तक पहुँच नहीं पाती है। दूसरा जो सार्वभौमिकरण में बाधा उत्पन्न करता है वह है अपर्याप्त सरकारी बजट। जो एलोकेशन है एजुकेशन पे बजट का, वह कई बार अपर्याप्त होता है और अपर्याप्त होने की वजह से भी प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में तरह-तरह की समस्याएँ आती रहती हैं। हमारे देश में जितनी धनराशि शिक्षा पर व्यय की जाती है उसका चार प्रतिशत से भी कम प्राथमिक शिक्षा पर खर्च किया जाता है, जिसमें से नब्बे प्रतिशत शिक्षकों को वेतन पर खर्च हो जाता है और शेष केवल दस प्रतिशत ही विद्यालयों और अन्य सामग्री के लिए बचती है। तो आप सहजतः समझ सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कितना कम पैसा बचता है। इस तरह दस प्रतिशत को भी हम सामान्यतया हमारे यहाँ जो भवन जो हैं प्राथमिक शिक्षा के, जो प्राथमिक स्कूलों के जो भवन हैं, वह काफ़ी जीर्ण शीर्ण हो जाते हैं। उनकी मरम्मत में, फर्नीचर की व्यवस्था में, टाट पट्टी की व्यवस्था में, श्यामपट्ट की व्यवस्था में या फिर शौचालय निर्माण, पानी पीने की व्यवस्था इत्यादि पर खर्च किया जाता है, जो कि बिल्कुल ना के बराबर है। ऐसे में जन जन तक प्राथमिक शिक्षा का प्रसार नामुमकिन हो जाता है और यह बहुत दुष्कर कार्य हो जाता है। तो पहले ही जो समस्या थी वो थी आर्थिक विषमता और दूसरी जो समस्या थी बजट एलोकेशन जो है वो पर्याप्त कम होता है। तीसरी जो बाधा है वह है शिक्षा के सभी पक्षों पर ध्यान नहीं दिया जाना। विभिन्न शिक्षा नीतियों और आयोगों की अनुशंसाओं में शिक्षा विकास पर जोर दिया गया है। सभी शिक्षा नीतियाँ और आयोग इस बात पर तो सहमत हैं कि शिक्षा का विकास किया जाना चाहिए और वह इस बात पे भी सहमत हैं कि विद्यालय संरचनात्मक ढांचे में सुधार, शिक्षक शिक्षा में सुधार, बालकों के सर्वांगीण विकास के लिए उद्यत होना, सामाजिक ढांचे के अनुरूप शिक्षा, राष्ट्र के विकास के लिए शिक्षा, स्वयं को जानने एवं समझने के लिए शिक्षा, मानवता के लिए शिक्षा, शांति के लिए शिक्षा आदि पर अलग-अलग समय में प्राथमिकता के आधार पर आवश्यक परिवर्तन भी किए गए हैं। लेकिन ऊंची-ऊंची डिग्रियाँ बांटने के चक्कर में प्राथमिक शिक्षा वैसे की वैसे ही पीछे छूट जाती है। प्राथमिक शिक्षा जो कि शायद सभी प्रकार की माध्यमिक या उच्च शिक्षाओं का बेस है, वह धीरे-धीरे पिछड़ जाती है। उच्च शिक्षा में बदलाव के कारण अनजाने में प्राथमिक शिक्षा को बिल्कुल छोड़ ही दिया गया है और सबसे ज़्यादा माध्यमिक शिक्षा को इन दोनों की वजह से समायोजन करना पड़ा है। सभी पक्ष एक साथ न मिल पाने के कारण प्राथमिक शिक्षा सब जगह फैला पाने में हम असमर्थ हो जाते हैं। चौथी जो बाधा है वह है विद्यालयों की स्थिति या अनाकर्षक विद्यालय। प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण को हासिल न कर पाने में एक बड़ा हाथ विद्यालयों की स्थिति और उनका अभिभावकों को आकर्षित न कर पाना भी है। दुर्गम क्षेत्रों के लोगों की तो विद्यालयों तक पहुँच ही नहीं है। दूसरी तरफ सार्वजनिक विद्यालयों के भवन इन हालातों में हैं कि शुल्क की मजबूरी न हो तो उन विद्यालयों में कोई अनौपचारिक रूप से प्रवेश भी न करे। हाल ही में भारत के सर्वेक्षणों से सामने आ पाया है कि बालिकाओं के लिए तो शौचालय तक की व्यवस्था विद्यालयों में नहीं है। उस पर भी भवन के जर्जर हालात, अध्यापकों की कमी, अच्छे अध्यापकों की तो कल्पना करना दुरूह है। अध्यापकों की कमी से ही हमारे विद्यालय जूझ रहे हैं। ऐसे में इन विद्यालयों में मजबूरी को छोड़कर कोई प्रवेश नहीं लेना चाहता। कहने का तात्पर्य यह है कि यदि विद्यालयों को आकर्षक बनाया जाएगा, विद्यालयों को एक विशेष तरीके के आकर्षण का केंद्र बनाया जाएगा, तो सहजतः यह विद्यार्थियों को आकर्षित करेगा और विद्यार्थी घर में या इधर उधर घूमने फिरने खेलने के बजाय विद्यालय में आकर ही रहना पसंद करेंगे। अब प्रश्न यह उठता है कि सामाजिक पहलू और स्त्री शिक्षा के लिहाज से प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में क्या-क्या बाधाएं हैं। तो इसको यदि हम समझने की कोशिश करते हैं तो यह पाते हैं कि जनसंख्या वृद्धि और आम जन में शिक्षा का अभाव इसका एक प्रमुख कारण और पहला कारण है। जनसंख्या में हम सब जानते हैं कि लगातार बढ़ोतरी हो रही है और इसके कारण भारतीय समाज का अधिकांश हिस्सा आज भी निरक्षरता की श्रेणी में शामिल है। जनसंख्या वृद्धि पर अंकुश न लग पाने के कारण कई बार सरकार के द्वारा लगाए गए अनुमान बेबुनियाद साबित होते हैं। ऐसे में सबके लिए प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने के लिए बनाई गई कोई भी योजना सटीक रूप से कारगर नहीं हो पाती है और जहां से चले थे वहीं अपने आप को हम खड़ा पाते हैं। अर्थात प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में वृद्धि न के बराबर हो पाती है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आम जन का अधिकांश भाग अशिक्षा के कारण परिवार की वृद्धि पर नियंत्रण नहीं रख पाता है। तो यह बात समझना आवश्यक है कि जनसंख्या वृद्धि होने के कारण जो रिसोर्सेज हैं वो उस अनुपात में नहीं बढ़ पाते हैं जिस अनुपात में कि जनसंख्या बढ़ती है, तो यह एक परेशानी का सबब होता है और इस कारण से जो है प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में हम उतने सफल नहीं हो पाते हैं जितना कि हमें होना चाहिए। दूसरी जो बाधा है वह है महिला शिक्षा का अभाव। यूनेस्को के आंकड़े बताते हैं कि महिलाओं की विद्यालयी शिक्षा में प्रत्येक अतिरिक्त वर्ष की वृद्धि उच्च कक्षा में जाने से प्रति एक हजार पर छह शिशुओं की मृत्यु दर में कमी लाई जा सकती है। अर्थात जहां एक हजार में से 900 बच्चे जीवित रह पाते हैं, वहां 906 बच्चों को बचाया जा सकता है। नवीनतम जनगणना वर्ष 2011 के आंकड़ों को देखें तो पाते हैं कि जहां एक तरफ केरल राज्य की महिला साक्षरता नौ दो दशमलव शून्य सात है, जो कि संपूर्ण भारत की साक्षरता छह पाँच दशमलव चार छह से दो छह दशमलव छह एक प्रतिशत अधिक है, वहीं दूसरी तरफ बिहार की महिला साक्षरता इक्यावन दशमलव पाँच जीरो है, जो कि संपूर्ण भारत की साक्षरता छह पाँच चार छह से भी लगभग तेरह दशमलव नौ छह प्रतिशत कम है। तो महिला शिक्षा का अभाव भी सार्वभौमिकरण में एक महत्वपूर्ण बाधा के रूप में देखा जा सकता है, आइडेंटिफाई किया जा सकता है। सामाजिक रूढ़ियाँ। आज 21वीं सदी में भी पुत्र की चाह रखने वालों और पत्नी को पर्दे के पीछे देखने वालों की कतई कमी नहीं है। ऐसे में घरेलू कार्यों की अधिकता, और समाज की रूढ़िवादिता के कारण बेटी को विद्यालय में पढ़ाने भेजने की बजाय माता के साथ कार्यों में हाथ बटाने को प्राथमिकता के रूप में रखा जाता है। समाज में अधिक पढ़ जाने के कारण विवाह हेतु उचित वर न मिल पाने के भय से भी बालिकाओं को शिक्षा से वंचित रखा जाता है। कई समुदायों में तो जन्म लेते ही अथवा जन्म से पूर्व ही विवाह तय कर दिए जाते हैं। ऐसे में पढ़ाई की बजाय गृहस्थ जीवन जीना बालिकाओं और बालकों को सीखना पड़ता है, जिससे आनुपातिक रूप से बालिकाओं की प्रारंभिक शिक्षा तो लगभग न के बराबर होती है। इस प्रकार इन कुरीतियों और रूढ़िवादिता के चलते प्राथमिक शिक्षा को सब पर लागू करने में हम असफल रहे हैं। अगली जो महत्वपूर्ण बिंदु है इस डिबेट का, इस डिस्कोर्स का, वह यह है कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में पाठ्यचर्या और नियमों को लेकर किस प्रकार की बाधाएँ सामान्यतया हमको नजर आती हैं। तो प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में पाठ्यचर्या, नियमों के सार्वभौमिकरण को लेकर कई तत्व हैं जो कि बाधा उत्पन्न करते हैं, जिसमें दो तत्व जो हैं वो प्रमुख हैं और इन्हें हमें कंसिडर करना चाहिए, इन पे हमें ध्यान देना चाहिए। पहला जो है वह है विस्तृत एवं अनुपयोगी पाठ्यचर्या और दूसरा जो है वह है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का कड़ाई से, कठोरता से पालन न होना। पहली जो समस्या है वह है कि विस्तृत एवं अनुपयोगी पाठ्यचर्या। कहने का तात्पर्य है कि प्राथमिक शिक्षा के वर्तमान पाठ्यक्रम में एक रूपता नहीं होने एवं अलग-अलग राज्यों में स्वयं का पाठ्यक्रम होने के कारण भी प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण निश्चित ही संभव नहीं है। इस पर भी एक ही राज्य में निजी और सरकारी विद्यालयों में भी प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रमों में अंतर है। ऐसे में कैसे प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण हो जाएगा, यह एक यक्ष प्रश्न है। कहने का तात्पर्य यह है कि जब तक पाठ्यचर्या विद्यार्थियों के जीवन से जुड़ी नहीं होगी, जीवनोपयोगी नहीं होगी, उसका महत्व सामान्य जनजीवन में नहीं होगा, वह सामान्य जनजीवन से नहीं जुड़ी होगी, तब तक ऐसी पाठ्यचर्या, ऐसे करिकुलम को पढ़ने पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। और कई बार विस्तृत पाठ्यचर्या को देखकर ही विद्यार्थी घबरा जाता है, डर जाता है और वह स्कूल आने में आनाकानी करने लगता है। तो विस्तृत एवं अनुपयोगी पाठ्यचर्या जो एक महत्वपूर्ण कारण है जिसके कारण प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में बाधाएँ उत्पन्न होती है। दूसरा जो महत्वपूर्ण कारण है वह है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का कठोरता से पालन न होना। 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 का सात वर्षों से अधिक समय बीत जाने के बाद भी कोई ज्यादा लाभ प्राथमिक शिक्षा को नहीं हो पाया है, क्योंकि सरकारी विद्यालयों को छोड़कर निजी विद्यालय अभी तक भी 25% स्थान गरीबी रेखा से नीचे के बालकों को देने के तैयार नहीं है। वो कुछ ना कुछ बहाना बनाते हैं जिससे कि गरीबी रेखा से नीचे बीपीएल के बच्चे ही नहीं मिलते, और यदि भूल से मिल भी जाए तो गणवेश, पाठ्यपुस्तक, अन्य सामग्री का खर्चा वहन गरीबी रेखा से नीचे के परिवार नहीं उठा पाते हैं, जो कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण में एक महत्वपूर्ण बाधा है। यदि बीपीएल के बच्चे कई बार किसी प्राइवेट स्कूल में एडमिशन ले भी लेते हैं तो वहाँ के खर्चे जो हैं वो अन्य खर्चे फीस के अलावा, फीस तो माफ़ हो जाती है लेकिन फीस के अलावा अन्य खर्चे जो हैं महँगे पाठ्य पुस्तकें, उसका ड्रेस, उसके मेंटेनेंस का खर्चा इत्यादि जो है वो बीपीएल के परिवार उठा पाने में सक्षम नहीं होते हैं। तो यह भी एक महत्वपूर्ण कारण है जिसकी वजह से कि प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण में समस्याएं आती हैं। धन्यवाद।